Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आपको बसौड़ा यानी कि शीतला सप्तमी अष्टमी वर्ष 2021 में कब मनानी है ये आज की इस वीडियो में बताऊंगी। क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और पूजा की विधि क्या होगी, वो सब शॉर्ट में आज मैं आपके इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा समझने के लिए पूरा वीडियो देखिए। दोस्तों दोस्तों ये जो व्रत है मेनली घर की महिलाएं अपनी संतान के लिए, अपने घर परिवार की सुख समृद्धि एवं उनको रोगों से बचाने के लिए करती हैं। शीतला माता की पूजा करने की दो मान्यताएं हैं। देखिए, एक तो स्थानीय मान्यता है, एक शास्त्र में जो वर्णित है वो मान्यता है। तो शास्त्रों में जो वर्णित है वो है चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की सप्तमी या अष्टमी तिथि को शीतला माता की पूजा की जाती है। तो कहीं पर तो इसे सप्तमी मेन पूजा जो होती है वो सप्तमी के दिन ही होती है। अष्टमी भी मनाते हैं कुछ लोग, तो आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। और यदि इसे सप्तमी के दिन करते हैं तो इसे शीतला सप्तमी कहते हैं और यदि इसे अष्टमी के दिन कहते हैं तो इसे शीतला अष्टमी कहा जाता है। दूसरी जो मान्यता है दोस्तों वो है स्थानीय मान्यता है, जो कि जैसे कुछ लोग बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते तो, तो घर की लेडीज़ कुछ हिसाब लगा लेती थी कि होली के बाद पड़ने वाले पहले सोमवार या शुक्रवार, कहीं कहीं पर यहाँ पर बृहस्पतिवार भी मैंने ग्रामीण क्षेत्रों में देखा है। तो जैसा आपके यहाँ पर होता हो उस समय आप शीतला का पूजन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हमें कुल मिलाकर के कई ऑप्शंस मिल जाते हैं। दोस्तों मेनली क्या होता है कि होली के बाद का जो पूरा सप्ताह होता है उसे अक्ता भी कहा जाता है, देसी भाषा में उसे अक्ता कहते हैं। तो उस एक हफ्ते में माता शीतला का पूजन किया जाता है, शीतला माता के नियमों का पालन किया जाता है। लेकिन जैसे इतना लंबा नहीं कर सकते हैं तो अष्टमी या सप्तमी के दिन या फिर सोमवार या शुक्रवार के दिन आप इस पूजन को अवश्य रूप से कर सकते हैं। तो जैसा आपकी सुविधा हो आप वैसा करें। अब बात कर लेते हैं कि वर्ष 2021 में हमें आखिर ये पूजन कब करना है। शीतला सप्तमी जो रहेगी वो तीन अप्रैल दिन शनिवार को रहेगी। तो अगर आपको शीतला सप्तमी करनी है तो तीन अप्रैल को आप इस पूजन को करेंगे और अष्टमी अगर आप मना रहे हैं तो चार अप्रैल दिन रविवार को आपको ये मनानी होगी। शुभ मुहूर्त तो इसमें ऐसा होता है कि सुबह सुबह सूर्य की किरणें निकलने से पहले ये पूजन कर लिया जाता है। सूर्य की किरणें हमारे ऊपर और हमारे भोग प्रसाद पे ना पड़े तो उससे पहले इस पूजन को कर ले, वही शुभ मुहूर्त माना जाता है। कहीं कहीं पर शीतला माता को चढ़ाया गया भोग प्रसाद उनका पूजन करने के बाद खा लिया जाता है, लेकिन कहीं कहीं पर उपवास भी किया जाता है। शाम को एक समय मीठा भोजन किया जाता है। तो जैसा आप करना चाहें वैसा अपनी सामर्थ्य के अनुसार कर सकते हैं। पूजा से एक दिन पहले ही भोजन बना लिया जाता है और उसके बाद में चूल्हे की पूजा करके चूल्हा नहीं जलाया जाता है। बासी भोजन का भोग लगाने के कारण ही इसे बसौड़ा कहा जाता है। माता शीतला की पूजा करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। दाह ज्वर, पीत ज्वर, संक्रामक रोग, चेचक आदि से रक्षा होती है। ये पूजा मुख्य रूप से महिलाएं करती हैं। इस दिन ठंडे जल से स्नान करना चाहिए। माता के भोग में मीठे पुए, दही, गन्ने के रस की खीर या फिर गुड़ की खीर ज़रूर बनाई जाती है। इस दिन झाड़ू सूप लाना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। सूप यानी कि जो छाछ होता है, छानने वाला वो। माता के पूजन में नीम के पत्तों का और हल्दी का ज़रूर से प्रयोग करना चाहिए क्योंकि दोनों ही औषधियाँ हैं और एंटीबायोटिक का काम करती हैं।
ठंडा ठंडा धूप दीप चढ़ाना चाहिए। बिना जलाए धूप दीप अर्पित किए जाते हैं माता पर। पूजा से बचा हुआ तेल हल्दी बच्चों के शरीर पर लगाना चाहिए। बचा हुआ जल, जो पूजा से जल बच जाता है उसका घर में छींटा देना चाहिए और अपने और अपने बच्चों के या परिवार के सभी सदस्यों की आंखों से छुआना चाहिए। इस दिन माता शीतला के मंदिर में या फिर किसी ज़रूरतमंद को झाड़ू और सूप का दान अवश्य रूप से करें। इस दिन कुम्हारन को प्रसाद एवं कुछ खाद्य सामग्री, वस्त्र, दक्षिणा आदि अपने सामर्थ्य के अनुसार ज़रूर दें। कहते हैं कि कुम्हारन को दान किए बिना बसौड़े की पूजा अधूरी मानी जाती है। माता के वाहन गधे को आज के दिन चारा अवश्य रूप से खिलाएं और किसी भी जानवर को नहीं मारना पीटना चाहिए। शीतला पूजन के दिन घर में अग्नि नहीं जलाई जाती, लेकिन अगर घर में बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे हैं तो जो महिला पूजन कर रही है वो अग्नि का स्पर्श ना करें। किसी और से आप गर्म दूध करा लें, किसी और पड़ोस में भी गर्म करा सकते हैं। तो माता के भोग प्रसाद में इस दिन खटाई, प्याज, लहसुन का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। सात्विकता का पूरा ध्यान रखें भोग प्रसाद में। ऊनी गर्म वस्त्र ना पहने और ना ही ओढ़ें। बसौड़े के दिन सिलाई, बुनाई, कढ़ाई नहीं करनी चाहिए। झाड़ू और सूप का काम भी नहीं करना चाहिए। एक दिन पहले ही घर की साफ सफाई कर लेनी चाहिए। हल्के रंग के वस्त्र पहनने चाहिए और किसी भी पशु पक्षी को, खासकर गधे को हानि नहीं पहुंचानी चाहिए, क्योंकि गधा माता शीतला का वाहन माना जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में शीतला माता की जय अवश्य रूप से लिखें।